इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास सैमसंग m31 या फिर सैमसंग m30s का डिवाइस है और उसमें आपको ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट की इशू आ रही है, फ़ोन ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो जाता है, हैंग हो जाती है, लैग हो जाती है, तो इसको आप ठीक कैसे करोगे? तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें। आप वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले अगर आपकी भी फ़ोन ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट की इशू आ रही है, फ़ोन ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो जाता है, तो उस केस में कुछ तरीके जिसको आप ट्राई ज़रूर कीजिए। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में जाइएगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट इज़ अवेलेबल, ऊपर की तरफ ही लिखा आ रहा है सॉफ्टवेयर अपडेट इज़ अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से भी आप कर सकते हैं डायरेक्टली, जैसे यहाँ पे अपडेट का बटन है या फिर नीचे आइए और सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा, इस वाले बटन पर जाइए। यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट अभी दिखा रहा है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट आ चुके हैं। आपको बस जैसे ही नया कोई अपडेट आता है अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है। अपडेट करिए अपने फ़ोन को, जिससे कि आपके फ़ोन में कोई भी बग्स या फिर कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो इसको आप एक बार पहले सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिएगा अगर सॉफ्टवेयर अपडेट है। बाकी अगर सॉफ्टवेयर आपने अपडेट कर रखा है फिर भी इशू आ रही है, फिर भी प्रॉब्लम है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल कीजिएगा ऊपर की तरफ। अगर नीचे से तो आप इस तरह से भी स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको जो है रिसीट की सेटिंग ढूंढनी है, ठीक है। यहाँ से अगर आपको नहीं मिलती है तो डायरेक्टली आप यहाँ से ऊपर सर्च बार में सर्च मेनू में रिसीट लिखेंगे। यहाँ से आप जैसे रिसीट लिखोगे यहाँ पे कुछ इस तरीके की इंफॉर्मेशन या फिर ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे सेकेंड नंबर पर है रिसीट ऑल सेटिंग्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे रिसीट ऑल सेटिंग, अगर आप सेटिंग रिसीट करते हैं तो इससे आपके फ़ोन का कोई भी डेटा या फिर फ़ोन रिसीट नहीं होता, बस सेटिंग्स रिसीट होती है। तो आपको क्या करना है, बस अपने फ़ोन की जो सेटिंग्स है उसको रिसीट कर लेना है। कोई भी अगर सेटिंग बिगड़ जाती है तो वो ठीक यहाँ से हो जाएगी और आपके फ़ोन की ऑटोमेटिकली जो रिस्टार्ट की इशू है वो ठीक हो जाएगी। बस अपने फ़ोन को यहाँ से मतलब रिसीट सेटिंग करनी है, फ़ोन को रिसीट नहीं करना है। इससे आपकी जो लैंग्वेज है या फिर सिक्योरिटी सेटिंग्स है, फ़ोन की सेटिंग्स डाउनलोड की हुई ऐप्स, ये सारी सेटिंग्स बस रिसीट होती है, डेटा वगैरह आपका कहीं पर नहीं नहीं जाता है। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो यहाँ पे अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।